नमा संस्कृताय कच्छा साथ के मेरे विद्यार्थियों मैं आपको इस वीडियो में आपकी पाठ कुस्तग रुचिर्या दुदियह पाठा दुरुबुद्धि विनस्यती पाठ का प्रश्णोत्तर बताने चल रहा हूं देखिए अभ्यासा उच्चारण करना है फुलोत पलं अव लंब पक्त्वा कम बुग्रीवः आवाप भ्याम भच्छई स्याम उक्तमान फिर्दम सुहिर्दाम भवत भ्याम उद्धियते भ्रश्टा इस तरह से उच्चारण करेंगे अब पाठ को बेदर धन से पढ़ेंगे सभी सब्दों का उच्चारण करेंगे फिर है एक पदेन उत्तरत कूर्मस्य किम नाम कच्चवे का क्या नाम था कूर्मस्य नाम कम बुग्रीवः आसीप फिर है सरस्तीरे के आगच्चन सरस्तीरे सरोवर के किनारे कौन गए थे सरस्तीरे धीवराह आगच्चन धीवरा वह वच्चन धीवराह आगच्चन के के आस्तर एक पदेन एक एक सब्द में निखना है पहले में कम बुग्रीवः दूसरे में धीवराह फिर है कूर्मह केन मारगेन अन्यत्क गंतुम इच्छतिं कच्चवा किस रास्ते से दूसरी जगां जाना चाहता है एक पद में आप लिखोगे आकास मारगेन केन मारगेन केन के स्थान पर आकास मारगेन फिर है लंब मानम पूर्मन दिश्ट्वा के अधावन लटकते हुए अच्छुए को देखकर कौन दोड़े गोपाल काह बहुबचाई फिर है अधो लिखित वाक्यानि कह कम प्रती कत्यती इतलिखती कौन किसके पती कह रहा है यही आपको लिखना है एक दारम दिया है प्रातायत उचितम तदकरतव्यम हंस व कूर्मन प्रति कार्थ है हंस ने कच्छुए से कहा फिर है अहम भवध्याम सा आकास महरगेन का गंतुम इच्छान कौन किस से कहना चाहता है कच्चुवा हंस से कहना चाहता है तो आप दिखोगे कूर्मा हंसव प्रति अगला है अत्र कह उपाया है किसने कहा हंस ने कशुवे से कहा इसका क्या उपाय है अगला हम उत्रनद आस्यां मैं उत्र नहीं दूँगा इसको कच्षोई ने हंस से कहा कूरमा हंसव प्रति फिर है योवियं भसम खार्यादत तुम लोग भसम खाओ इसको किस verdict से कहा कक्षूई ने गोपालकों से कहा तो कूरमा गोपालकं प्रति देखते हैं मन्जु सातह क्रियापदम चित्वाप पाक्यान पूर्यत कोष्ठक में क्रियापद दिये गए हैं उसके आधार पर आपको वाक्य पूरा करना है हंसा भ्यामसा कूर्मो अपी हंस के साथ कछुआ भी प्रतिवसति अस्मो रहता था पहले में भरोगे प्रतिवसति अस्मे अंति मौला फिर है अहम किशित अपिना मैं कुछ भी नहीं बोलूँगा अहम किशित अपिना वदिश्याम में कुछ भी नहीं बोलूँगा वदिश्याम भर दिजे इसमें अगला है यह हित कामना नाम सुहिर्दाम वाक्यम न पहला वाला अभिनन्दति यह जो हित कामना हित ऐसी मित्रों की वाक्य का स्वागत नहीं करता यह हित कामनाम सुहिर्दाम वाक्यम न अभिनन्दति अगला है कूर्मः एकह कूर्मः अपी तत्रेव प्रतिवसति अस्मित हो जाएगा एक एकह कूर्मः अपी एक कच्वा भी उनके साथ वहां रहता था जो पहला है हंसा भ्यामसा कूर्मः अपी वहां हो जाएगा उड्डियते मैंने प्रतिबसतियस्म मताया था वह नहीं होगा वहाँ होगा हंस दोनों हंसों के साथ कच्छुवा भी उड़ रहा था और यहां है कच्छुवे के साथ दो हंस भी रहते थे एस अगला है अगला है वयम ग्रिहम नीत्वा कूर्मम भच्छाइस्याम हम लोग घर ले जाकर कचुवे को खाएंगे भच्छाइस्याम फिर है पूर्ण वाक्य में उत्तर देना है कच्छपा कुत्र गंत्वम इच्छती कचुवा कहां जाने की इच्छा करता था लिख दोगे न अन्यत्र गंत्वम इच्छती कच्छपा अन्यत्र गंत्वम इच्छती कच्छपा दूसरी जगह जाने की इच्छा करता था कच्छपह कम उपायं वदती कच्छवे ने कौन सा उपाय बताया कच्छवे ने कौन सा उपाय बताया युवां कष्ट काश्ट दंडम एकं चंच्वा धारयतां अहम काश्ट दंडम अद्दे अवलंब युवतोह पचबलेन सुखेन गमिस्यां तीसरे पारग्राप में लिखा गया है तीसरे लिचे देख के लिख लेला अगला है लंब मानम कूर्मन दिश्ट्वा गोपालका किम अवधन क्या कहा हंग हो महत आसर जम हंसा भ्यामसा कूर्मो अभी उठीयते यह कहा था इसको आपने लिखेना चौथे गध्यांस में है फि पूर्मवमत्रयोवचनम बिश्मिर्थ किम अउधत मित्रों की बात को भूल कर क्या कहा तूम लोग भसम खयाओ यही कहा था इसको लिख लेना फिर है घटना क्रमानुसारम वाक्यां लिखत इसको मैंने पेंसल स्लिक दिया है घटना क्रम के अनुसार कौन सवाक होगा पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा इस क्रम में आप लगा लीजिए इस क्रम में आप सब काभी में दिख लेंगे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा पचोगा इसे गाह पहला हो जाएगा गाह दूसरा इस तरह से देखके आप लोग कर लेंगे आगे देखते हैं सात्मा मन्जू सातह पडान खित्वा रिक्त अस्थानान पूर्यत इसको भी मैंने पेंसल से लिख दिया है अर्थ मैं इसका बता दे रहा हूं एकस ब्रिच्छ से साखा सो अनेके काका वसंती अस्म एक ब्रिच्छ की साखा पर अनेक कव्ये रहते थे तस ब्रिच्छ से कोटरे एकस सर्पह अपि अवसत कोटर ने भरा जाएगा पिंसल से मनी भरा है उस ब्रिच्छ के कोटर में एक सर्प भी रहता था काका नाम अनुपस्थितव सर्पह काका अहां सरपह भरा जाएगा कव्ये की अनुपस्थिती में सर्प कवह के बच्चों को खा जाता था काका नाम सिसूञ खात तियसमरा काका़ दुख्षीता आसं कव्वे। दुखी हो गए। देशर एका वरिध्धा काका उपायं अचित्यत। उसमें से एक व्रित कव्वे ने उपाय बताया। व्रिच्छ से समीद झलासेहा、 आसी। व्रिच्छ के समीद झलासे था। तत्र एका राजकुमारी असनातुन जलासेम आगच्छति असमा। वहाँ एक राजकुमारी असनान करने के लिए आती थी। शिलायाम इस्थितात अस्याम आभर्णम आदाय सिला पर रखे गए उसके आभूशन को देख करके एक काका ब्रिच्छ के ऊपर रख दिया। राज सेवक का अनुसरन करते हुए ब्रिच्छ के समीप आए। तत्र ते तम सर्फंच अमारें वहाँ उनके द्वारा वह सर्फ मार दिया गया। तत्र ते वहाँ उन्होंने तम सर्फंच उस सर्फ को अमारें मार दिया। अतह सही कहा गया है उपायें सर्फंच सिद्धयती। उपाय के द्वारा सब कुछ सिद्ध हो जाता है। इस अंकट में भी पड़ा हो फिर भी कोई कोई समाधान सोच रहा है निरास नहीं होगा है। मन में कोई कोई उपाय सोच रहा है। संभव है उस समस्य का समाधान मिल जाए और वह परेसानी से बाहर निकल आए। अगर कोई उपाय नहीं सोच रहा है। सकारात्मत भावन भी नहीं है। निरास हो गया, उदास हो गया, हतोस साहित हो गया। तो चाहे कोई उपाय पस्तित भी हो, कोई बढ़िया सरल तरीका बता भी रहा हो। लेकि इवर मन से जिरास हो गया उदास हो गया हतोसाहित हो गया तब वह कुछ नहीं कर पाएगा। बृत्त कव्वे के उपाय से जो कव्वों की समस्या थी वहा हल हो गई। इसमें समाहार है दिख समाहार है इस तरह है।